यह दो जहर हम हर रोज खा रहे हैं, दिन भर में कई बार खाते हैं, यह दोनों चीजें दुनिया भर की बिमारियों की सबसे बड़ी जड़ हैं, जब से इनका आविशकार हुआ है, इनसे समुची मानोजाती की सेहत को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुचा है आविशकार मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यह खाद्यपदात प्राकृतिक नहीं है, कृत्रिम ढंग से इन्हें इनसान प्राप्त करता है विडम मना यह है कि हमारे खाने के लगबग हर व्यंग जन में दोनों में से एक भरपूर मात्रा में डाला जाता है किसी किसी में तो दोनों होता है अब आप ठीक समझें, यह दो जहर हैं, चीनी और नमक चीनी में हमारे शरीर के लिए फायदेमन पोशक्ततु तो कोई नहीं होता सिर्फ कैलोरी ही कैलोरी होती है चीनी एक रिफाइंड केमिकल ही है जो हमारे पाचनतंत्र और पूरे शरीर को भारी नुकसान पहुंचाता है क्योंकि यह डायबिटीज, लिवर की बिमारियों, मुटापे, फैटी लिवर, इंसुलिन समबंधी और यहां तक की कैंसर जैसी बिमारियों के तेजी से पनपने का कारण बन चुका है इसकी देनिक मातरा हम जितनी जल्दी जितनी कम कर सकें, हमारे लिए उतना ही बेहतर है चीनी की जगे हम गुड़, मिश्री और शेहत का प्रयोग कर सकते हैं, वह भी कम मातरा में अब बात की जाए दूसरे जहर यानि नमक की, ध्यान रखें नमक चाहे रिफाइंड हो या किसी भी तरह का कोई भी नमक, उसके मूल रसायनिक गुर्ण लगभग एक ही होंगे नमक की मात्रा हमारे शरीर में जितनी ज़्यादा होगी, हमारा रक्ट चाप यानि ब्लड प्रेशर उतना ही ज़्यादा होगा हाई ब्लड प्रेशर कई खतरनाक बीमारियों की जड़ है इससे किड्नी, आखें, हिर्दे, लिवर और यहां तक की दिमाग तक गंभीर बीमारियों से ग्रस्त हो सकता है जाहिर है कि इसकी मात्रा भी हम जितनी कम कर सकें उतना ही अच्छा है लेकिन एक जरूरी बात यह ध्यान रखें थोड़ा नमक हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी है कुल मिलाकर हम जितना नमक रोज लेते हैं उसका 25 प्रतिशत ही परयाप्त है नमक और चीनी ये दोनों चीज़े ही ऐसी हैं जिनके कारण खाने की अन्य सभी चीजों का असली प्राकृतिक स्वाद हम शायद भूल ही चुके हैं